कि हजारो खौब सीने में में दफन करके मैं आउंगा एक फौजी क्या सोचता है जब वो घर से जाता है यूदुपे तो उसके परिवार वाले क्या सोचता है तो सोचिएगा कि हजारो खौब सीने में में दफन करके मैं आउंगा है मेरे देसे की मिटी जतन करके मैं आउँगा हजारों ख्राब सीने में तफन करके मैं आउँगा सिलाओ असूट तुम पहनो भले लाखों हजारों का सिलाओ सूट तुम पहनो भले लखों हजारों का तिरंगा एक दिन अपना कफन करके बहुत भूँ धन्यवाद और अगली चार लाइन जो बनारस ने हम लोग पड़ रहें सुनिये गाँ बनारस का परिच्छे देता हूँ चार लाइन में बिल्कुल नहीं कभी ता है यहीं प है यहां पथर भी पारस है यहां पथर में मूरत है यहां पथर भी पारस है करे हठके लिया मजदार में भी स्वान सारस है जो छूले धार गंगा की तो फिर बैकुंठ वो जाए कि जन्नत से बड़ी नगिरी ये कासी है बनारस है और चार प्रक्टिया और पढ़ता हूं और यह आप किसी के पक्ष में भी सुन सकते हैं सुनेगा कि तूटे दिल का हर एक को ना बन जाएं बंगाली का जाजा तो ना बन जाएं तूटे दिल का हर एक को ना बन जाएं यार हमें भी ले जाओ तुम पंजे में मुमकिन है आलू है सोना बन जाएं और ये पतियों पे अभी तक पतियों पे पढ़ा गया पतियों पे पढ़ा गया लेकिन आज जो पतियों पे नहीं पढ़ा गया वो पढ़ता हूं सुनिएगा कि पतियों को जब से लतार लगने लगी ये समस्या आती कहां से है पहले सब फीक रहता है फिर सुनिएगा समस्या कि पतियों को जब से लतार लगने लगी तिल सी जो पतनी थी तार लगने लगी तिल सी जो पतनी थी तार लगने लगी और आई थी फरारी जैसी अभी कुछ साल चली ताटा सुमो गोल्ड सी तब आड़ लगने लगी है लग एो, है लग प्रॉग्छस एली